किसान भाइयों और बहनों नमस्कार। आज हम किसान संचार की ओर से आपको सिट्रस की एक महत्वपूर्ण फसल जो है Kinnoo, तो Kinnoo के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। तो Kinnoo जो है उत्तर भारत में नींबू वर्गीय फलों में जो सबसे प्रमुख फसल है। इसकी खेती हरियाणा, पंजाब, राजस्थान और हिमाचल प्रदेश में की जाती है। Kinnoo स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होता है क्योंकि इसमें विटामिन सी के अलावा विटामिन ए, विटामिन बी और खनिज तत्व जो है बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। Kinnoo अधिक उत्पादन देने वाली जो है नींबू वर्गीय फलों की संकर किस्म है। इसका रस खून बढ़ाने, हड्डियों की मजबूती और पाचन में लाभकारी है। इसमें खटास जो खटास और मिठास का अच्छा संतुलन है, मतलब न ज़्यादा खट्टा होता है न मीठा, दोनों का मिलान इस तरह होता है कि ये बहुत टेस्टी लगता है। फल जनवरी में पकता है इसका और इसका उत्पादन जो है अस्सी से लेकर सौ क्विंटल प्रति एकड़ तक मिल जाता है। अब हम बात करते हैं कि इसके पौधे तैयार कर, कैसे करें। तो पौधे तैयार करने के लिए जट्टी खट्टी के beej निकाल कर जो है सितंबर अक्टूबर में इसकी बिजाई की जाती है और इसकी बुआई जो है ऊंची उठी क्यारी में की जाती है। ये दो से तीन मीटर लंबी, दो फुट चौड़ी और आधे फुट ज़मीन से उठी हुई क्यारी होती है। बिजाई के तीन चार सप्ताह के बाद जो अंकुरण इसमें हो जाता है। पौधे छोटे पौधों को शीत लहर और पाले से बचाने के लिए सूखी घास का छप्पर बनाकर रात को ढक दें तो इस पर पाले का असर नहीं होता और दिन में इसे हटाना चाहिए हटा लेना चाहिए ताकि पौधों को धूप मिल सके और समय समय पर sinchai व इसकी gudai करते रहें। इसके बाद बात आती है कि इसके जो नर्सरी में पौधे तैयार हुए उन्हें आगे रोपित कैसे करें। तो Kinnoo के पौधे फरवरी, मार्च और अगस्त से अक्टूबर तक दो समय लगाए जाते हैं। पौधों को बिल्कुल सीधा लगाना चाहिए जिससे कि इनकी जड़ जो है ठीक से मिट्टी पकड़ सके। Kinnoo की खेती कम jalvayu वाले क्षेत्रों में आ, सर्दी तथा गर्मी में की जाती है। औसत वर्षा इसके लिए पचास से साठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, परंतु sinchai का उचित प्रबंध जो है वो जहाँ लगा रहे हैं खेतों में जरूर होना चाहिए। Kinnoo के लिए गहरी जल निकास वाली दोमट और उपजाऊ जमीन होनी चाहिए और दो मीटर गहराई तक उसमें कोई सख्त परत जो कंकड़ पजरी की नहीं होनी चाहिए। भूमि में पानी की सतह बिना घटे बढ़े तीन मीटर की गहराई से नीचे होनी चाहिए। अब गड्ढों में पौधे कैसे लगाएं इसके बारे में बताते हैं। Kinnoo के पौधे जो है पाँच से पाँच से छः मीटर की दूरी पर लगाए जाते हैं। इस प्रकार पौधों की संख्या जो एक सौ छप्पन से एक सौ दस पौधे प्रति एकड़ निर्धारित हो जाती है।
बाग का लेआउट तैयार करने के बाद जो है प्रत्येक पौधे के लिए एक गुना एक गुना एक मीटर व्यास के गड्ढों की खुदाई की जाती है। इन गड्ढों को खुदी हुई ऊपर की मिट्टी में चालीस से पचास किलोग्राम गोबर की खाद और पचास ग्राम क्लोरपायरीफॉस मिलाकर जो है गड्ढे को भर दें। गड्ढा धरातल से पंद्रह बीस सेंटीमीटर ऊपर उठा होना चाहिए। गड्ढा भरने के बाद जो है इसकी गड्ढों की सिंचाई कर दें। इन गड्ढों के बीच जो है पौध गाची से लगा लगाकर जो है सिंचाई कर दें। अब खाद की जहाँ तक बात है तो अधिक उपज के लिए जो है अच्छी खाद का होना बहुत ज़रूरी है। तो फलदार पौधों में अस्सी से सौ किलोग्राम गोबर की खाद और दो से चार किलोग्राम किसान खाद, दो किलोग्राम सिंगल सुपर फास्फेट तथा एक सौ पचहत्तर ग्राम जो म्यूरेट ऑफ पोटाश जो डालना चाहिए। दिसंबर के अंत में ये खाद डालें आप। इसके बाद जो है किसान आधी खाद जो है मध्य फरवरी और आधी अप्रैल में डालकर जो सिंचाई कर दें। मई जून और फिर अगस्त सितंबर में जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत जिंक सल्फेट और एक प्रतिशत यूरिया का घोल जो है पौधों पर छिड़कें। खाद पौधों के तने से तीस सेंटीमीटर दूर और पौधे के फैलाव तक डालें। मतलब जो तीस जो तना है पौधे का उसके तीस मीटर तीस सेंटीमीटर चारों ओर दूरी पर जो है खाद डालें। इसके बाद जो अच्छी खाद जो है अच्छी तरह से उसकी पौधों की gudai कर दें और नाइट्रोजन तत्व जो है यूरिया खाद के रूप में डालना चाहिए। पौधे कटाई छटाई की जहाँ तक बात है तो Kinnoo में कटाई छटाई की आवश्यकता नहीं है, परंतु फल तोड़ने के बाद सूखी व कीटग्रस्त टहनियों को काटना बहुत आवश्यक हो जाता है। साथ ही जलांकुर, रोगी टहनियाँ, आड़ी तिरछी और सूखी टहनियों को भी हर समय समय पर हटा देना चाहिए ताकि पेड़ों को अच्छी धूप मिल सके। पेड़ों में फल आना शुरू होने तक जो है Kinnoo के पेड़ों के बीच में कोई उपयुक्त फसल ले लेनी चाहिए। दलहनी फसलें या सब्जियां लेना इसके लिए बहुत अच्छा होता है। मूंग, सोयाबीन, मटर, धनिया, मेथी ये इसमें उगा सकते हो आप, आ, लेकिन ज़्यादा सिंचाई जो है, ज़्यादा सिंचाई चाहने वाली सब्जियां कभी इसमें नहीं लगानी चाहिए। अब एक समस्या आती है Kinnoo में फल गिरने वाली, तो नींबू प्रजाति है पौधों में फलों के झड़ने और गिरने की समस्या जो है, इससे बचने के लिए आ, फल बनने के बाद जो है मई और जून के महीने में आरियोफंजिन बारह ग्राम और टू फोर डी छः ग्राम तथा तीन किलोग्राम जिंक सल्फेट और डेढ़ किलोग्राम चूने का जो पाँच सौ पचास लीटर पानी में घोल बनाकर जो है फसल पर छिड़काव करना चाहिए। नींबू वर्गीय पौधों के आसपास कपास की फसल होना यदि है तो टू फोर डी का छिड़काव बिल्कुल ना करें। अब बात आती है कीड़े और उनसे बचाव।
तो इसमें जो कीड़े आते हैं उनमें पहला कीड़ा है नींबू का सिल्ला। नींबू का सिल्ला जो है वो नींबू वर्गीय फसलों का प्रमुख कीड़ा है। इसका प्रकोप खट्टे पौधों की सभी प्रजातियों में होता है। ये कीड़े नई टहनी से रस चूसते हैं, जिससे पौधों की बढ़वार जो रुक जाती है और फल जो काफ़ी कम लगते हैं। इसकी रोकथाम के लिए आप सात सौ पचास मिलीलीटर ऑक्सीडेमेटॉन मिथाइल, जिसे मेटासिस्टॉक्स भी कहते हैं, मेटासिस्टॉक्स पच्चीस परसेंट या पच्चीस इसी कह लीजिए, या छह सौ मिलीलीटर जो है डाइमेथोएट रोगोर तीस सी सी या एक सौ अस्सी मिलीलीटर जो है फास्फेमिडान डाइमिक्रॉन जो है वो पचासी डब्ल्यू पचासी डब्ल्यू एस सी या पाँच सौ मिलीलीटर मोनोक्रोटोफास छत्तीस डब्ल्यू एस सी को जो है पाँच लीटर पानी में प्रति एकड़ के हिसाब से घोल कर छिड़क सकते हैं। मतलब इनमें से कोई भी दवाई एक बार लें और फिर दूसरी, फिर तीसरी, मतलब दवाइयों का अदल बदल कर स्प्रे करें। तो नींबू की तितली की रोकथाम के लिए जो है पाँच सौ मिलीलीटर मोनोक्रोटोफास को जो पाँच सौ लीटर पानी में मिलाकर जो है प्रति एकड़ आप स्प्रे कर सकते हैं। एक और कीड़ा आता है नींबू का लीफ माइनर। तो ये कीट जो है मुलायम पत्तों में चांदी की तरह चमकीली और टेढ़ी मेढ़ी सुरंगें बनाकर नुकसान पहुंचाता है। एक और कीड़ा है छाल भक्षक कीट। ये हानिकारक कीड़ा पेड़ की छाल को खाता है तथा छिपने के लिए जो डाली में गहराई तक सुरंग बनाकर शाखा को कमजोर करता है। इसके नियंत्रण के लिए सूखी शाखाओं को काट कर जला दें। मोनोक्रोटोफास दो मिलीलीटर प्रति लीटर पानी का घोल बनाकर जो है शाखाओं और डालियों पर छिड़काव करें। हाँ, तो छाल भक्षक कीट है जो इसकी रोकथाम के लिए जो आप दो एम एल जो है मोनोक्रोटोफास को एक लीटर पानी के दर से घोल बनाकर जो है शाखाओं और डालियों पर छिड़काव करें और साथ ही जो सुरंग को साफ करके किसी पिचकारी की सहायता से तीन से पाँच मिलीलीटर मिट्टी का तेल हर सुरंग में डाल दें या फाहा बनाकर सुरंग के अंदर करके ऊपर से सुरंग को गीली मिट्टी से ढक दें। अब बात आती है इसमें नींबू वर्गीय फलों में खासकर Kinnoo में बीमारियों की। तो इसमें बीमारी आती है नींबू का कैंकर, जिसे नींबू का कोढ़ भी कहते हैं। आ, इस रोग में पत्तों, टहनियों और फलों पर गहरे भूरे रंग के खुरदरे धब्बे पड़ जाते हैं, पत्तियां पीली पड़कर सूखने लगती हैं। तो इसकी रोकथाम के लिए जो आप जीरो दशमलव तीन प्रतिशत कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का छिड़काव कर दें तो इसका नियंत्रण काफ़ी हद तक हो जाता है। एक और रोग है टहनी मार रोग। तो इसमें जो है टहनियाँ ऊपर से सूखने शुरू हो जाती हैं, फल और तने गल सकते हैं। इसकी रोकथाम के लिए काट छांट करने के बाद जो है जीरो दशमलव तीन प्रतिशत कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का छिड़काव करें या पाँच सौ मिलीग्राम प्लांटोमाइसिन और दो ग्राम कॉपर ऑक्सीक्लोराइड को प्रति लीटर पानी की दर से अक्टूबर, दिसंबर और फरवरी में छिड़काव कर दें तो इसकी बीमारी की भी रोकथाम हो जाती है। तो ये थी Kinnoo की फसल की खेती के बारे में आवश्यक जानकारी। हमें उम्मीद है कि आप इसका लाभ उठाएंगे। इसी के साथ आप सबका धन्यवाद।